गीता जैन्ती दो हजार तेईस को सुभा साथ बच के दस मिनिट तक रहेगी तो आईए जानते हैं गीता जैन्ती का महत्व और उसे क्यों मनाया जाता है शास्त्रों के अनुसार द्रौपर युग में महा भारत युद्ध में जब अरजुन ने अपने सगे संबंधियों के साथ युद्ध क महा के शुकल पक्ष की एका दशीती थी के दिन गीता जैन्ती मनाई जाती है इस साल ये वरत 22 दिसंबर 2023 को मनाया जाएगा कुरू छेत्र में ही गीता जैन्ती के तिवहार का एवजन किया जाता है संपून भारत के तीर थियात्री एवं सरद्धालू जन इस कारिक्रम में भाग लेने के लिए हरियाना के कुरू छेत्र में एक खटा होते हैं सिर्मत भागवद गीता हिंदूओं के पवित्र ग्रंथों में से एक है इस वर्स गीता की 5160 वी वर्ष गांठ है गीता को सिर्मत भगवद गीता और गीतो अपनिशेत के नाम से भी जाना जाता है ऐसा क माना जाता है कि दुनिया में किसी भी पवित्र ग्रंथ का जनम दिन नहीं मنایا जाता है लेकिन सिर्मत भागवद गीता दुनिया का एक मातर ऐसा ग्रंथ है जिसकी जैनती मनाई जाती है इसके पीछे का कारण ये है कि अन ग्रंथ मनुश्व द्वारा संकलित किये गए हैं लेकिन गीता का जन सोयम भगवान सिरी कृष्ण के मुख से हुआ है। गीता में लिखा हुआ एक एक स्लोग भगवान सिरी कृष्ण के मुख से निकला है। और इसलिए गीता जैंती मनाई जाती है। और ये स्लोग मनुष्य का कल्यान करने में सहता करते हैं। गीता में भगवान स्रीकृष्ण ने मनुश्य को अच्छे बुरे और सही गलत का अंतर बताया है। गीता में ही बताया गया है कि कर्म पर ध्यान दो, फल की चिंता मत करो। कहते हैं कि गीता जैंती के दिन यदी गीता का पाठ किया जाए तो भगवान स्रीकृष्ण का आशिरवात प्राप्त होता है। इस दिन हिंदु धर्म के महागरंत गीता, भगवान स्रीकृष्ण और वेदवयाज जी की पूजा की जाती है। स्रीकृष्ण ने सोयम गीता में अर्जुन को बताया है कि वो किन चीजों से प्रसन्न होते हैं और इसी दिन भगवान स्रीकृष्ण ने अर्जुन को धर्म और कर्म को समझाते हुए उपदेश दिया था महाभारत की युद्व में सिर्क्रशन के दौरा अरजुन को जो अपदेश दिये गए थे उसे गीता कहा जाता है गीता के अपदेश में जीवन जी ने धर्म का अनुसरन करने और कर्म के मेहतः को समझाया गया है शास्त्रों के अनुसार हम जो भी कर्म या पुन्य करते हैं आगे जाकर वही हमारा भाग्य बनाता है इसी वज़ा से लोग अपने भाग्य को समारने के लिए भागवान को बहुत सी महंगी चीजों को अरपित करते हैं इस बात की सच्चाई हम गीता से पता लगा सकते हैं गीता जैन्ती के दिन सिरिक्रिशन को पीले रंके फूल अरपित करें और केला चने की दाल गीता का दान करने से मा लक्ष्मी की गरपा बरसती है आर्थिक परिशानियों का अंत होता है और ये माननेता है कि इस से वंच वरद्धी का वरदान मिलता है मानसिक तनाव से मुक्ती मिलती है गीता जैन्ती पर किसी भी मंदिर में केले का पेंड लगाएं और उसके देखभाल का संकल्प लें गीता में लिखे स्लोग मनुष्य का कल्याण करने में मददगार है गीता का हर एक स्लोग भागवान सिरी कृष्ण के मुक से निकला है कल्यूग में गीता के उपदेश जीवन जीने का ढंग सिखाते हैं गीता जैन्ती के दिन गीता का पाट करने से भागवान कृष्ण का आशिरवात प्राप्त होता है और वैक्ति के सारे दुख तकलीफ दूर हो जाते हैं। साथ ही ये दिन पितरों को मौक्ष दिलाने के लिए भी उत्तम है। इस दिन सच्चे मन से भागवान विश्णू की प उटकारा मिलता है साथ ही जीवन में सुख शान्ती का अनुभव करता है। आज की वीडियों पस इतना ही आपको ये जानकारी कैसी लगी वो आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बताना और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को जादा से जादा लोगों त शियर भी कर देना मिलते हैं आप सबसे बहुत ही जल्द एक नई जानकरी के साथ